नमस्कार, स्वागत है आपका Him Rakshak चैनल पर। तो आज की क्लास को हम शुरू करेंगे एक मोटिवेशन कोट के साथ। अगर फर्श से अर्श तक पहुंचना है तो मेहनत दुगनी और तिगुनी करनी पड़ेगी। जितनी रफ्तार से आप मेहनत कर रहे हैं उसको थोड़ा और अच्छे से करिए और बार-बार रिवाइज करिए उसे, ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो आज की क्लास में Mock Test पेपर जिसमें टोटल क्वेश्चन 50 रहने वाले हैं, इसमें हिमाचल प्रदेश के 30 क्वेश्चंस और पॉलिटिकल साइंस के 20 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। HPPSC में जितने भी एग्ज़ाम हैं क्लास 3 के under, like H A S, H P police, नेव तहसीलदार, जितने भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स हैं आपके, उसमें सभी के लिए ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आपने इसको अच्छे से अटैम्प्ट करना है और 50 में से 45 मार्क्स लेके रहने हैं। ट्रूली बताना है कमेंट सेक्शन में कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। हिमाचल प्रदेश का बदली वन्य जीव विहार किस जिले में स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो option number D is the right, Mandi जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दरन घाटी वन्य जीव विहार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो option number D is the right, Shimla जिले में स्थित है। यदि बात करें हम हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है, तो वो है हमारा रेणुका वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि सिरमौर में पड़ता है। ये आपने याद रखना है, रेणुका वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, अर्के कला शैली किस रियासत में विकसित हुई? तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, बागल। ठीक है, याद रखना है आपने। 4 देखते हैं, हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला रुमाल कला के लिए प्रसिद्ध है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो option number B is the right, Chamba, याद रखना है आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, हिमाचल प्रदेश में सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका option number C is the right, Nirath, Nirath में स्थित है सूर्य मंदिर। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 6, मंडी में शिवरात्रि मेले का आरंभ किसने किया था? तो इसका option number A is a right, Mandi जिले का जो शिवरात्रि मेले का आरंभ था वो अजवर सेन ने किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7, कुल्लू जिले में हिडिंबा देवी की याद में कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए है राइट, सेज मेला। ठीक है, सेज मेला जो है ये कुल्लू जिले में हिडिंबा देवी की याद में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8, शोभा सिंह कला संग्रहालय कहाँ स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में पूछा गया है। तो इसका option number C is the right, Andretta. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रोरिट कला संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो option number B is a right, Naggar, ठीक है, ये आपने याद रखना है। दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, सिद्धगंगा नामक पवित्र स्थान किस जिले में स्थित है? तो इसका option number A is a right, Kangra जिले में स्थित है, ठीक है। सिद्धगंगा नामक पवित्र स्थान जो है कांगड़ा जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, बूंडा त्योहार किससे संबंध रखता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो option number A is a right, Parshuram, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हिमाचल प्रदेश में प्रसिद्ध मनु मंदिर किस स्थान पर है? तो ये जो ऑप्शन नंबर बी है आपका राइट, मनाली। मनाली कहाँ पड़ता है? कुल्लू में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, शतराड़ी यात्रा का संबंध किस जिले में, किस जिले से है? तो option number C is a right, Chamba. बहुत बार पेपरों में पूछा गया है, याद कर लेना है आपने अच्छे से। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले में भेड़ पालन केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर तार, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न में से कौन सा हिमाचल प्रदेश का राजपक्षी है? तो इम्पोर्टेंट है, ये तो सबको पता होगा, तो option number B is the right, Jijurana, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, लाहौल स्पीति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, हिमाचल प्रदेश में विभिन्न कलाओं का सम्मिश्रण किस कला में देखने को मिलता है? तो ऑप्शन नंबर जो इसका है सी इज़ अ करेक्ट, पहाड़ी कला में, ठीक है, याद रखना है आपने। नेक्स्ट देखते हैं एटीन जो है, मकर नामक धार्मिक नृत्य किस क्षेत्र में काफ़ी प्रचलित प्रचलित है? तो जो काफ़ी प्रचलित है वो कौन सा क्षेत्र है? तो इसका option number D is a right, Lahaul Spiti में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं नाइनटीन जो है, निम्न नृत्यों में से कौन सा किन्नौर का सदाबहार नृत्य कहलाता है? तो ऑप्शन नंबर जो हमारा है बी जो है ये करेक्ट है, रेंगशुंग मोन शाओ, ये जो है हमारा सदाबहार नृत्य है किन्नौर जिले का, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी पे, नवाला शिव पर्व किस क्षेत्र में मनाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ये जो है भरमौर में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, शिमला क्षेत्र में धार्मिक और अनुष्ठानिक नृत्य को क्या कहते हैं? तो ये क्या कहते हैं उसको? तो इसका ऑप्शन नंबर जो है डी जो है वृषु, ये आपने याद रखना है, इस नृत्य को क्या कहते हैं? वृषु। नेक्स्ट देखते हैं सिठनिया किस क्षेत्र का प्रचलित विवाह गीत है? सिठनिया, तो इसका जो राइट ऑप्शन है option number B is correct, Kangra जिले का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, दियाली नामक सामूहिक नृत्य किस क्षेत्र में प्रचलित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ट्वेंटी थ्री का है ऑप्शन नंबर सी शिमला।
जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं इसमें ये सारे क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं, तो आपने इनको अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, टाली लामू किस क्षेत्र का सदाबहार नृत्य है? तो जो इसका ऑप्शन है option number C is a correct, Kinnaur जिले का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है हमारा, हिमाचल पथ परिवहन निगम की स्थापना कब की गई थी? तो जो इसका राइट ऑप्शन है option number D is a correct, उन्नीस सौ चौहत्तर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ चौहत्तर आपने याद कर लेना है अच्छे से। ट्वेंटी सिक्स पे है, कालका शिमला रेल सेवा के अंतर्गत कुल रेलवे स्टेशन कितने हैं? तो कितने हैं? तो इसका राइट ऑप्शन है option number A is a correct, two, ठीक है, टू जो है इसके रेलवे स्टेशन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, हिमाचल प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान पर हवाई अड्डा नहीं है? तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, नहीं पूछा गया है तो option number C is a right, Solan. यदि बात करें हवाई अड्डों की तो हिमाचल प्रदेश पे जो तीन हवाई अड्डे हैं ये आपने याद रखने हैं। कौन सा? कुल्लू में भुंतर हवाई अड्डा पड़ता है और कांगड़ा में गग्गल हवाई अड्डा पड़ता है और शिमला में जुब्बड़हट्टी हवाई हवाई अड्डा पड़ता है, ठीक है। ये तीनों हवाई अड्डे के नेम्स आपने याद रखने हैं, कौन कौन सा हवाई अड्डा कहाँ कहाँ ज़िले में पड़ता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी एट नंबर पे, हिमाचल में इनमें से किस स्थान की सड़क हिंदुस्तान तिब्बत राष्ट्रीय राजमार्ग से संबंधित है? तो इसका राइट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, मनाली पर्यटक स्थल किस जिले से संबंधित है? तो किस जिले में ये स्थित है? तो ऑप्शन नंबर जो है A is the correct, Kullu जिले में, ठीक है। जो मनाली स्थल है आपको बताया गया है पीछे भी क्वेश्चंस में, ये कुल्लू में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, लक्ष्मी नारायण मंदिर समूह किस जिले में स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मंदिरों के रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो option number B is the right, Chamba जिले में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्नलिखित में से किस समिति का सदस्य कोई मंत्री नहीं हो सकता? ये आपके आ गए हैं पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चंस, तो आपने अच्छे से अटेम्प्ट करना है इनको भी। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी टू नंबर पे है, भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है। तो इसका राइट ऑप्शन जो है option number D is a correct, इनमें से सभी जितने भी हैं उच्च न्यायालय में, सर्वोच्च न्यायालय में और जनमत एवं सत्र न्यायालय में, ये सारे के सारे प्रावधान हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी थ्री नंबर पे है, सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति किस देश के न्यायालय प्रणाली से प्रेरित है? तो जो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर जो है हमारा D, D is a correct, France, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर जो है हमारा, लाभ का पद परिभाषित हुआ है। तो जो परिभाषित हुआ है वो है हमारा option number B is a correct, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, जनहित याचिका दायर की जा सकती है। तो जनहित याचिका जो दायर की जा सकती है तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, दोनों में, उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय, ये जो दोनों ऑप्शंस दिए गए हैं आपको ये दोनों हैं। नेक्स्ट देखते हैं twenty six, sorry thirty six number पे जो है हमारा क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो जो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे जो हमारे थे वो है option number B is a right. Next question देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है option number C, very important question है, राष्ट्रपति, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी एट नंबर पे है, सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो option number A is a right, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से राष्ट्रपति, option number A is a correct. Next देखते हैं थर्टी नाइन नंबर पे जो है, भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो जो इसका राइट ऑप्शन है थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति। नेक्स्ट देखते हैं फोर्टी क्वेश्चन जो है हमारा, फोर्टी क्वेश्चन में कह रहे हैं राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति में से किससे परामर्श करते हैं? तो जो इसका राइट ऑप्शन है option number A is a correct, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, option number A is a right. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन जो है हमारा, फोर्टी वन में पूछ रहे हैं कि जो प्राकलन समिति के सदस्य हैं ये किन के द्वारा चुने जाते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो है option number A is a correct, केवल लोकसभा से चुने जाते हैं, ठीक है, फोर्टी वन का ए ऑप्शन सही रहेगा। फोर्टी टू पे देखते हैं भारत के नियंत्रक एवं महालेखा प्रशिक्षण का कार्यकाल जो है कब तक रहा, कब तक होता है? तो जो इसका ऑप्शन नंबर सी है करेक्ट है, ठीक है, सिक्स वर्ष या सिक्सटी फाइव वर्ष की आयु तक जो भी पहले पूर्ण हो, ठीक है, ये नियंत्रक और महालेखा प्रशिक्षण का कार्यकाल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री जो है, निम्नलिखित में से कौन भारत का कंसोलिडेटेड फंड का नियंत्रण या पर्यवेक्षण करता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फोर्टी थ्री का जो हमारा आंसर रहने वाला है वो option number A is the right, Bharat के नियंत्रक एवं महालेखा प्रशिक्षक, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फोर्टी फोर देखिए, नियंत्रक एवं महालेखा प्रशिक्षण की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, अपने पद से उसे हटाया जाता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है option number C is the correct, संसद के दोनों सदनों के द्वारा संबोधन, संबोधन पर, ठीक है। चलिए फोर्टी फाइव क्वेश्चन देखते हैं, क्या भारत का नियंत्रक एवं महालेखा प्रशिक्षण पद ग्रहण के पूर्व शपथ लेता है? तो जो इसका ऑप्शन नंबर ए है करेक्ट, शपथ ली जाती है, हाँ इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी सिक्स नंबर पे जो है, भारत में नई संसदीय समिति प्रणाली की शुरुआत कब हुई? तो फोर्टी सिक्स का जो है हमारा option number C is right, nineteen ninety one ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट चलिए 47 क्वेश्चन देखते हैं। संसदीय समिति प्रणाली के तहत अप्रैल से कितनी समितियों ने कार्य करना शुरू किया? तो जो इसका राइट ऑप्शन है option number B is the right, सत्रह। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 48 जो है, निम्नलिखित में से कौन स्थायी समिति है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका राइट ऑप्शन है option number D is the correct. ये सभी जो है स्थायी समितियां हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 49 जो है, प्राकलन समिति के कितने सदस्य होते हैं? कितनी बार ये जो क्वेश्चन है ये पेपरों में पूछा गया है। तो प्राकलन समिति के कितने सदस्य होते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी थर्टी। क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, संसद के निम्नलिखित समितियों में से कितने सदस्य संख्या सर्वाधिक होती है? तो जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है आपका, उसका राइट ऑप्शन है प्राकलन समिति। ठीक है, जो आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है ये जो है दो आपके होमवर्क है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, बीरसेन को इनमें से किस राज्य का संस्थापक माना जाता है? और ये जो चार ऑप्शन है इनमें से आपने आंसर करके देना है कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट जो है, सुभाष चंद्र बोस ने अंग्रेजों के विरुद्ध अपना आंदोलन कहाँ से आरंभ किया? एक पॉलिटिकल का है और एक एच पी जी के का है। ये दोनों आपने अटेम्प्ट करने हैं अच्छे से होमवर्क में और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताना है। आज की क्लास में फिफ्टी क्वेश्चंस का Mock Test पेपर जो है, आई होप आपने अच्छा लगाया होगा और आपके मार्क्स भी अच्छे आए होंगे। Thank you so much. If you are like this type of video please like, share and comment also. Please subscribe this channel. Thank you.